हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे the value knowledge में, जिसमें हम आपके लिए कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट नॉलेज लेके आते हैं जो आपको आपके पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में आगे बढ़ने में हेल्प करता है। और दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर, और वो है Antivirus और anti-malware, इसमें फ़र्क क्या है। तो सबसे पहले तो समझते हैं कि वायरस और मैलवेयर में डिफरेंस क्या होता है। तो बात करेंगे वायरस के बारे में। तो वायरस एक ऐसी चीज़ होती है दोस्तों, अगर सिंपल लैंग्वेज में हम आपको एक्सप्लेन करें तो बस ये समझ लो, वायरस एक ऐसी चीज़ होती है जो अगर आपके कंप्यूटर में घुस जाती है तो वो अपने आप मल्टीपल फाइल्स जो है वो बना देती है और वो आपके कंप्यूटर के डेटा को या फिर आपके पूरे सिस्टम को डैमेज कर देगी। यहाँ तक कि वो जो आपकी हार्ड डिस्क होती है या फिर आप कभी भी पेन ड्राइव अटैच करते हो आपके पीसी को, उसको भी वो पूरा करप्ट कर देगी। तो इसकी वजह से क्या होगा, आपको हो सकता है आपके पीसी को फॉर्मेट करना पड़े और आपकी सिस्टम जो है वो डैमेज करने की नौबत भी आ सकती है। लेकिन ज़्यादातर केसेस में वायरस की जो इश्यू होते हैं वो जो अगर आप पीसी को अगर आप फॉर्मेट करते हो तो आपका जो वायरस है वो वहाँ से निकल जाता है और इसके अलावा आपको ज़्यादा कुछ डैमेज नहीं होता है। अभी बात करते हैं मैलवेयर। तो मैलवेयर होता है दोस्तों वो एकदम बड़ा होता है, यानी वायरस से ये बहुत बड़ी चीज़ होती है। बस ये समझ लो कि वायरस जो होता है वो एक मैलवेयर का ही टाइप होता है और मैलवेयर जो आता है वो बहुत बहुत अलग अलग टाइप में आता है, जैसे रैंसमवेयर, एडवेयर और वायरस, और इसके अलावा कई ज़्यादा टाइप होते हैं। अभी मैलवेयर जो होता है दोस्तों वो आपके पीसी के डेटा को तो डैमेज कर ही सकता है, लेकिन इसके अलावा वो आपके कंप्यूटर से बहुत सारी पर्सनल डेटा उड़ा के ले जाएगा, आपके बैंक डिटेल्स ले जाएगा, वो आपके पूरे सिस्टम को हैक कर लेगा और हो सकता है हैकर जो होंगे वो आपके पास से कुछ पैसे मांगेंगे आपको वो डेटा वापस देने के लिए, या फिर वो आपके पूरे बैंक अकाउंट जो है वो निकाल लेंगे और आपके बैंक अकाउंट से पैसे जाने का खतरा भी हो सकता है। अभी बात करते हैं कि Antivirus और anti-malware इसमें से कौन सा अच्छा होता है। तो ये सारी चीज़ें डिपेंड करती है कि आप कौन से तरीके से कंप्यूटर यूज़ करते हो। अगर आप घर पे कंप्यूटर यूज़ करते हो और आप ज़्यादातर ऐसे बैंकिंग ट्रांजैक्शन वगैरह नहीं करते हो या फिर छोटे मोटे बैंकिंग ट्रांजैक्शन करते हो तो आपका काम जो है वो Antivirus से हो जाएगा, लेकिन आपको इसे रोज़ाना अपडेट करना पड़ेगा और आप अपने कंप्यूटर को स्कैन करते रहिए। अगर anti-malware की बात करें कि अग, तो अगर आप बड़ा कंपनी रन करते हो, आपके अंडर बहुत सारे एम्प्लॉयज़ है और आप डे एवरी डे बैंकिंग के ट्रांजैक्शन करते हो या फिर शेयरिंग शेयर ट्रेडिंग के ट्रांजैक्शन करते हो, यानी आपके कंप्यूटर के थ्रू बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती है जो कि सिक्योर होनी चाहिए। अगर आप किसी के साथ वो शेयर करते हो तो अगर आपको बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल लॉस हो जाएगा तो दोस्तों आपको ज़रूरत है anti-malware की, क्योंकि anti-malware क्या करेगा, वो आपके कंप्यूटर से वायरस तो निकाल ही देगा। इसके अलावा आपकी कंप्यूटर में जो भी पर्सनल इन्फॉर्मेशन रहेगी वो किसी के साथ शेयर होने से बचा लेगा। तो anti malware ये डेफिनेटली Antivirus से बड़ा होता है, अच्छा होता है। और अगर आप anti malware इंस्टॉल करते हो आपके कंप्यूटर में तो Antivirus का भी काम हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें डिपेंड करती है कि आप कौन सा पीसी यूज़ करते हो, आप पीसी में क्या क्या टास्क यूज़ करते हो, उसके ऊपर आप Antivirus या फिर anti-malware के लिए ऑप्ट कर सकते हो। Antivirus थोड़ा हेवी होता है, anti-malware में लाइट वर्जन भी आता है, लेकिन आप एक्सपर्ट से ज़रूर कंसल्ट कर लो, क्योंकि आपका पीसी का कॉन्फ़िगरेशन कौन सा है, आपका पीसी का रैम कौन सा है, इसके ऊपर आपको ये पर्टिकुलर चीज़ जो है वो बाय करनी चाहिए। क्योंकि हो सकता है अगर आप कोई भी Antivirus या फिर anti-malware आपके पीसी में इंस्टॉल करते हो तो आपके कंप्यूटर का पीसी जो है उसका परफॉर्मेंस है उसमें थोड़ा सा फ्लक्चुएशन आ सकता है। तो आप एक्सपर्ट को ज़रूर कंसल्ट कर लो, जो भी आपका टेक्नीशियन रहेगा कंप्यूटर जिसने आपने जिससे आपने परचेस किया है उससे आप कंसल्ट कर सकते हो। तो दोस्तों ये सारी जानकारी आज हमने आपके साथ शेयर की। हो सकता है आपका डाउट अभी क्लियर हो जाए, जो भी Antivirus और anti-malware में क्या डिफरेंस है। इसके अलावा हमारे चैनल पे हमने आपके साथ बहुत सारा ऐसा वैल्यूबल Knowledge शेयर किया है। आप हमारे प्लेलिस्ट में जाके टेक्नोलॉजी से लेके हेल्थ तक और जीके से लेके करंट अफेयर्स तक बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देख सकते हो। और दोस्तों आप हमारी प्लेलिस्ट एक बार ज़रूर चेक कर लो, क्योंकि ये पूरा एक ज्ञान का भंडार है और यहाँ पे आपको कोई ना कोई यूजफुल इन्फॉर्मेशन ज़रूर मिल जाएगी। और हमारे videos रेगुलरली देखते रहो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, जिससे आपको ऐसी वैल्यूबल इन्फॉर्मेशन घर बैठे मिलती रहेगी और वो भी एक ही चैनल से। तो ये वीडियो में बस इतना ही था। जल्दी मिलते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ, कुछ और इंटरेस्टिंग Knowledge के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, थैंक यू वेरी मच.